गुरु मा रुक्मनी जी से निशुल्क मिले हर गुरुवा जन्ता दर्बार अधिक जानकारी के लिए दिये गए नमबरों पर संपर्ख करे जै शरी देव प्रे भक्त करो आज मैं आपको बताने के लिए आई हूँ कि अपने नाम के अनुसा आप अपने पर्स में कौन सी वो तीन चीजे रखे जिसे रखने के बाद आपको धन की समस्या कभी नहीं आएगी और दिन रात आपकी उन्नती भी होती जाएगी धन सम्मधी उपाई बताने मुझे बहुत पसंद है क्योंकि मैं भारत को फिर से सोने की चिडिया होते में देखना चाहते हूँ आपने कभी सोचा है इतने सालों बात भी क्यों इंडिया एक डेवलापिंग कंट्री है वो भारत जिसे लूटने के लिए कबजा करने के लिए पूरे विश्य से लोग आए आज वो बिछड़ रहा है क्यों? क्योंकि भारत अपनी संस्कृति पूर रहा है भारत आत्मा का जो विशीश ज्यान उसे था वो पूर रहा है इश्वर से एक होने का जो विज्यान उसके पास है वो उसे पूर रहा है लोगों के आस्था बिखर रही है लेकिन मैं आपकी गुरुमा रुक्मनी, आपकी गुरु, आपकी माँ, आपकी काईट आपको बार-बार वही ग्यान, वही तहसे में बाते, वही जीवन उपियों की उपाई और डोटके याद दिलाने के लिए इस चैनल के माध्यम से बार-बार आजाते और इस ग्यान को पाने के बाद आपको कभी भी धन की कमी महसूस नहीं होगी आपको कभी भी जीवन में धन की तंगी नहीं होगे आपका फर्स कभी भी पहसों से खाली नहीं होगा आपको किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा करजे वाले जो आपको परिशान किये हुए हैं वो आपको परिशान नहीं करेंगे और बिना करजों के बिना बोज के चैन के नीद आप सो पाऊगे वो कहते हैं न कि साई इतना दीजिये जामे कुटुम समाए मैं भी भूका ना रहूं साधू भी भूका ना जाए और शुरू करने से पहले एक और बात कहना चाहूँगे कि अगर गुरु मा का लंबा वीडियो देख करके पक जाते हो तो मेरा कहना है कि धंग से पक जाओ क्योंकि अगर पकोगे नहीं न तो अपने काम नहीं आओगे कच्चे रह गए तो तुमारा कोई मोल नहीं है गुरु हो मा भी हो चिंता तो है मुझे आपके इसे लिए कभी प्रवचन देती हूं कभी ज्यान देते हूं ताकि सुधर जाओ अपने जीवन में कुछ कर दो चिंता है मुझे आपके तो चलिए आज के ज्यान से शुरू करेंगे ग्रेहों की बात गुरुमा के साथ ना चौर हार्यम नच राज्य हार्यम ना प्रात्र भाज्यम नच भार कारी ब्यायाकरत वर्धत एवनित्यम ग्यान धलं सर्वधन प्रदान यह जो ग्यान आज में तुभी दे रहे हूं यह ग्यान जो है अनबोल है यह ऐसा धन है ऐसा धन है कि कोई तुमसे चूर चूरी करही नहीं सकता चाहे कितना भी बड़ा चूर अगर यह ग्यान तुम्हारे अंदर बस गया अगर तुमने जीवन को जीना सीख लिया तो भाई भाई में इसका बटवारा भी नहीं हो सकता सरकार इस पे टैक्स भी नहीं लगा सकते शास्तर कहते हैं यह बात ग्यान एक ऐसी चीज ले इसको रखने में कोई जगे नहीं लगती इस ग्यान का कोई बोज नहीं जितना बाटो जितना पाओ जितना दो यह बढ़ता रहता है अब बताने जा रही हूँ कि पर्स में क्या रखना है लेकिन उससे पहले पर्स को तो समझ ले पर्स से सम्मंधित कुछ डिप्स प्राप्त कर ले क्योंकि मैंने देखा है लोगों का पर्स तौबारे तो क्या करते हूँ जैसे घर में तिजोरी होती है अलमारी में तिजोरी रखते हूँ दुकान में गल्ला रखते हूँ वैसे ही हमारे शरील पर ये पर्स एक तिजोरी होती है लेकिन इस तिजोरी का क्या बुरा हल बनाते हूँ तो इसलिए पर्स की पहले कुछ टिप्स दे रही हो उसके बाद ये देविक चीजें, हगवान की दिव्य चीजें कैसे उसमें रखनी है बता के यह उबाए बैसे बहुत सिंपल है इसमें आपको कोई पूजा नहीं करना, कोई मन्तर नहीं करना, कुछ भी नहीं करना है लेकिन कुछ नियम है, कुछ चीजों की स्तावधानिया है, उसका ध्यान लगरी पर्स अब सबसे पहली समस्थ्या मेने लोगों की साथ देखी है, जब ही अपने पर्स को रखते हैं, सालों सालों उनका पर्स भही रहता है जगे-जगे से फट रहा है, उधर रहा है, उसमें छेद हो गया, आपको कोई चिलता ही नहीं अगर ऐसा कोई बर्स है, तो भहिया अभी बतन दो, क्योंकि माता लक्ष्मी ऐसे बर्स में कहां टिकेंगी उनको बुलाना है, तो एक अच्छा आसन भी दो, इसलिए पर्स कभी भी फटा हुआ, खराब, उधरा हुआ, छेद वाला नहीं बुला जाहे दूसरा मैंने देखा है, खासकर लेडी के साथ ये समस्या देखी है, जब भी पर्स होता है आपका उसमें सारे जहान का समान होता है मुझे तो लगता है कि अगर हम उसमें से कुछ भी मागेंगे ना सुई से लेकि हवाई जहाज तक वो लेडिस के पर्स में से निकल सकता है तो इतना समान क्यों? पर्स जो है उसमें उपियों की समान रखिए उसे बार-बार साफ करते रहे आपका पर्स जैसे घर को साफ रखती हो जैसे किचन को रसुई को साफ रखती हो वैसे ही पर्स के भी सफाई बहुत सरुई है पर्स आपका साफ सुतरा रहेगा उसमें व्यत के कागर्स, पेपर, पैंसिल, रबर और नजाने क्या-क्या समान अगर नहीं होगा तो धन की पर्कत हो तो उसे साफ सुतरा रखे, अच्छा रखे, मेंटेन करके रखे नियम बाद सकते हैं कि हर 15 दिन में उसकी सफाई करेंगे और पर्स बेखास कर लीडीज को कहोंगे एक छोटा वॉलेट भी रखे यह जो उपाएँ है आप उसी वॉलेट के अंजर कर सकते हैं साथ ही इस बात का ध्यान रखे जब ही आप कहीं सिधन ने करके आ रहे हैं आपके घर में धना रहा है या आपके हाथ में पैसा आ रहा है तो उसे पर्स में जरूर रखे चाहें उस पर्स में से आप खर्चा कर लिए पर्स कभी भी खानी नहीं होना चाहे और आजकल तो डिजिटल यूग है मैं देख रही हूँ लोग पैसा रखते ही नहीं पेटियम बहुत है या उनके लिए यूपियाई बहुत है फोन पेबहुत है फोन ही आज उनका अकाउंट बन गया है फोन ही आज उनका वालेट बन गया है लेकिन पर्स के अंदर हार्ड कैश जरूर होना चाहे चाहें आप थोड़ा सा रखे लेकिन जरूर रखना चाहें सब कुछ डिजिटल मत करें एक और बड़ी खास टिप है जो मैं आपको देना चाहते हो आप एक नोट या कोई सिप का या इस मात्रा में भी रख सकते है 11 रूपे, 21 रूपे, 51 रूपे, 101 रूपे वो हमेशा ही अपने पर्स में बनाये रखे उसे कभी भे खर्चना करें यह आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि धन ही धन को खीचता है पैसा ही पैसे को खीचता है और बहुत से लोग ऐसे हैं मुझसे आशिरवाद लेके भी जाते हैं तो अपने गुरु त्वारा आप आशिरवाद ले सकते हैं और उस धन को मौली बांध करके अपने पर्च में रख सकते हैं ताकि वो आपके हाथ से कभी भी खर्चना पर्च को भी आपको चींच करते हैं न चाहिए जी हाँ ऐसा नहीं है कि सालों साल एकी पर्च को रखे मेरे अनुसार तो हर दिवाली को आपको अपना पर्च बदल लेना चाहिए ताकि माता लक्षमी के आशिरवाद दिवाली के पूजन में आप रख करके नया पर्च चेंच करें और माता लक्षमी की कृपा आपके पास पूरे साल पर बने देए अगर आपको लगता है कि आपकी धन को नसर लग जाती है, आपकी पैसो को नजर लग जाती है। बहुत जल्दी आपको पैसा आता है और एकदम हाठ से निकल जाता है। तो ऐसे में आपने जो भी अपने गुरु धारण के हैं, उनका एक फोटो भी आपने पर्स में रख सकते हैं। और पर्स को भी राशी अनुसार खरी देंगे, अपने नाम के अनुसार खरी देंगे, उसके कलर को तो बहुत अच्छा रहेगा। वो भी मैं आगे बताने वाली कुपाई में, लेकिन पहले कुछ और बाते बतानी आपको सरूरी है। बरकत के लिए आपके जीवन को उननत बनाने के लिए हमने हमारे श्यनीपीट मंदर से एक सन मनुकामरा सिथी लॉकेट तयार किया है। जिसे मैंने स्वैब अपने हाथों से मंतर से दिखिया है। तो अगर आपको किसी भी प्रकार की ऐसी समस्या है धन सम्मंदी तो आप ऐस लॉकेट को हमारे श्यनीपीट मंदर से मलवा सकते हैं। चलिए उसके बारे में और जानते हैं। उसके बार मैं आपको बताती हूँ कि पर्स में आपको क्या क्या रखना है। जै शनिते हैं। आप सभी की समस्या का निवारिन करने के लिए अपनी दस वर्षों की साधना, तपस्या और अनुसंधान की बात। मैं गुरु मार्मनी लाइव हूँ आप सब के कश्टों को दूर करने के लिए। मंतर सिथ साथ मनो कामना सिथी लॉकेट। नौरतों वाले इस लॉकेट को अपने गली में धारिन करने से आपको समस्त नौगरे शुप फलप्रदान करने लगते हैं। और नीचे लगी यह जुद्धे पे करक पोड़ी हैं जब यह आपके शरील उसपर्ष करती है। तो रिगवेद की श्री सुद्ध की जुरिचाएं हैं और लक्षमे मंत्रों से अभी मंतृत होने के कारण यह आपके जीवन की सभी धन सम्बंदी समस्यां उदूर करती है। करसों से मुक्ति दिलाती है और आपके जीवन में सुख शांती समृत ही लेकर के आती है। बाजार में मिलने वाले अन्य रत्नों की अंगूठियां और लॉकेट किसे इस दिल पुर्ष त्वारा तीन दिन तक मंत्र सिद्ध प्राण पतिश्द और जाकरत नहीं होते हैं। इसी कारण इस कल्यूग में बहुत से ऐसे कम लोग हैं जिने सच में रत्नों का प्रभाव महसूस होता है। हमारे द्वारा मंत्र सिद्ध रत्नों से अब 133 देशों की लोगों की चीवन में सुक, शांती और समृत दीप भर रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल गुरू रचनी शिशी जी जिस पे आज 19 लाग से जादा सब्स्क्राइबर्स हैं। वहाँ पर जाकर के आप ऐसे चमतकारी गुरूप से लाग प्राथ की हुए हजारों लोगों का वीडियो देख सकते हैं। मेरे द्वारा मंत्र सित्सल मनुकामना सिथी लॉकिट को राप्त करनी के लिए हमारे शनी पीछ मंदिन नई दिली में ही कॉल करें या हमें बॉट जाब करें। जै शन्ती। जै सिताराम जी मैं यूएसे से अमिता शुकला बोल रही हूं। और मैं माता जी के संपर्क में आई करीब 5-6 महीने हो गयें। मेरे हजबन की डेट के बाद में बहुत परेशान थी। मेरे बच्चे सेटिल नहीं थे। मेरा बड़ा बेटा जो मेडिकल स्कूल में जा रहा है। थार्ड येर में है। और वो अपने एक्जाम में कलियर नहीं कर पा रहा था तो उसे बहुत स्ट्रगल हो रहा था वो कई सालों से स्ट्रगल कर रहा था अपने एक्जाम्स में। तो माता जी ने उसको बताया। उसकी जर्वपत्री देखी उसको रिंग दी। कि यह रिंग पहनो तो अभी रिंग पहने हुए अक्टूबर से रिंग पहनी है शायद अक्टूबर या नमंबर से तो यहनि कि अभी फिती नहीं हí होे हुए रिंग पहने हुए और उसको उसने इ liability हम बहुत अच्छे नंबर लेके आया है मतलब यहां पर सत्तर परसंट पा जैसा माताजी ने कहा था वैसे ही हो रहा है तो फिर मैंने अपनी भी जनम कुंडली दिखाई यह सब तरफ से परेशान थी मेरे हजबन की देथ हो गई थी ससराल वालों ने बिलकुल हजबन के जाने के बाद एक दम संबंद खतम कर दिया किसी तरह की कोई मदद नहीं मेंटल सपोर्ट भी नहीं था कि financial तो forget about it मेंटल सपोर्ट भी नहीं था उन लोगों का और मैं इतनी परेशान हो गई थी सब तरफ इधार उधार मैं भटक भटक के सब पंडितों के पास जा जाके जनम पत्री दिखा दिखा के परेशान थी और मेरे लिए भी माता जी ने रिंग बना रही है और मुझे जो भी remedies पूजा पाट बताई है वो भी मैं करती हूँ फिर मैंने अपने छोटे बेटे की भी बनवाई तो माता जी ने उसके छोटे बेटे के लिए भी रिंग बनवाई है तो यानि कि मैं सब तरफ से परेशान थी कि husband की death को अभी दो साल भी नहीं हुए हैं तो मैं पूरी तरह से संभल भी नहीं पाई थी और उधर बच्चे की पढ़ाई का भी मुझे बहुत टेंशन था कि medical school का इतना खर्चा है कैसे सब होगा तो माता जी ने तो मुझे बहुत सहारा दिया है मतलब mental support भी दिया पूजा पाठ भी उन्होंने बताया और ring वगेरा भी दी है तो बस आप लोगों से मेरा एक यही हाद जोड के निवेदन है कि प्लीज आप लोग माता जी के संपर्क में रहिए और जो भी remedies या पूजा पाठ माता जी बताती हैं आप पूरे विश्वास से करो और जरूर फल देगा माता जी के आशिरवाद से और भगवान की करपा से सारे काम पूरे होंगे मैंने तो अब चिंता करना छोड़ दिया है यहां तक कि मुझे रात में नीम नहीं आती थी तो मैं तो अब अराम से सोती हूँ मैं तो सोचती हूँ कि माता जी है तो मुझे कोई चिंता की बात नहीं है तो बस आप लोगों से य लड़की हूँ लेकिन पता नहीं क्यों मेरी पूजा पार्ट का आंसर नहीं होती थी पांच-छे सालों से मैं बहुत परिशान थी मेरा कोई काम नहीं बनता था फिर माता जी ने मुझे जिस तरह से बताया कि बिटा इस तरह से तुम पूजा करो और उन्होंने जो भी मुझे मंत्र दिया जो भी मुझे पूजा पार्ट बताई फिर मैं वैसे ही करती हूँ एकदम माता जी को अपनी गुरू मा मान कर मैंने उनके जैसे वो बताती आंख बन करके मैं कर लेती हूँ मैं उनको कुछ भी नहीं पूछती की माता जी इसको करने से क्या होगा क्या नहीं हम करते हैं जी मा गुरू मा और हम कर लेते हैं और मेरा वो सारा काम बनता ही चला गया तो अगर मेरा काम इतनी जल्दी बन सकता है तो बाकी जो हमारी तरह लोग हैं जो परेशान हैं उनका भी काम जरूर बनेगा बस यही है कि आप लो भगमान में आस्था बनाए रखिए माता जी के संपर्क में रहिए जैसिता राम जी पैसे कमाना ये कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन पैसे को कमाते रहना ये सबसे कठिल बात है अब माता लक्षमी चंचला है तिकती क्यों है मैंने एक कहानी सुनी है छोटी सी कहानी आपको सुनाती हो उसके बार उपाय में आएके भारत के एक गाउं में एक पत्ती पत्नी का जोड़ा रहता था पत्ती का नाम था रमेश और पत्नी का नाम था सुरेखा रमीश जो था वो टेलर का काम करता था यानि कि लोगों की लिए का प्रेसिलता था उसके हाथ में बहुत हुनर था वो बहुत अच्छी पूर्ते बनाया करता था लेकिन जैसे जैसे बहर से समाना आने लगा और लोग रेडिमेट कामिट्स घरीदने लगे रेडिमेट कपड़े पहनने लगे तो धीरे धीरे उसका काम कम होने लगा लेकिन एक दिन ऐसी नौबट आ गई कि उसे अपना मैपार बंध ही करना पड़ा तब उसकी पत्नी ने उसे कहा कि क्यों ना हम काम को बदल ले हमारी हग कितना बड़ा बागीचा है कई सारे फूल और पौधी भी है क्यों ना तुम लोगों के पास जाके उनको ये पौधी बेचो रमेश ने सोचा कि पत्नी की बात मान के देखते हैं वैसे भी इस समय खाने के लिए अन भी नहीं है वो कुछ बौधे लेकर के बाजार में गया पहले दिन मूँ लटका के आया पत्नी ने पूछा तो उसने दुखी दुखी कहा कि ये काम भी मुझे लगता है नहीं चलेगा पत्नी ने कुछ नांड़त बनाया और कहा अरे ऐसा नहीं है तो मुझाम करते रहो एक दिन जरूर चलेगा उसने फिर से अगले दिन जाकर कि देखा उसके एक दो पॉधे किसी तरीके से नहीं हो रहा पत्नी ने फिर समझाया अरे नया काम है समे लगता है फिर हिम्मत बांद के अगली दिन गया धीरे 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 जैसे जैसे लोग उसके बारे में जानने लगे उसके पौधे एक एक दो दो कर्थी पिखने लगे लेकिन अभी भी इतना धन नहीं मिलता था जिससे परियाब तो अपना घर का खर्चा चला सके फिर एक दिन उसे मालोग हुआ कि शहर में उसके पौधों की बहुत सारी कीमत बिल सकते हैं शहर के लोग पौधे खरीदने में बहुत जादा इंट्रिस्टेट भी हो सकते हैं तो वो शहर जाने लगा इतना पैसा तो था नहीं कि वो किसी बस में या किसी गाड़ी में या किसी मोटरवाइट के पिर जागे उसके पास साइकल भी नहीं थी विचारा पैदल ही शहर जाता और वहां पौधे बीच करके वापस आता बहुत पहनत की और धीरे धीरे शेहर में उसका पैर जमने लगा उसके पाद उसके पोधे बिखने लगे पती-पती दोनों भी खुश हो गए कि चलो अब ये जो बिजनिस है ये जो काम है उसको सेट हो गया उन्होंने अपने घर में और जादा आपने बागीचे में क्यारिया लगानी पौधे लगानी शुरू करती है अब जैसे ही कोई व्यक्ती थोड़ा सा भी थोड़ा सा भी सक्सेस्फुल हो जाता है आसपर्स की लोगों को बहुत जुगने लगता है क्योंकि उस तरफ पहुंचने के लिए यानि उसके जैसे सक्सेस्फुल होने के लिए काम्याब होने के लिए दूसरे को महनत करनी पड़े और किवर्ड टांग खीचने में उसे अपने लेवल पर वापस लाने के लिए साथा महनत करनी नहीं और भारतिये लोग तो आपको उसका मड़ोगा वह जब आने-जाने लगा अपने मित्र के घर में अपनी दोस्त के घर में उसके डेखा यहां तो बहुत पैसा आ रहा है उसकी पत्नी आई पत्नी ने देखा अरे आप तो सुडेखा के पास सब कुछ है घर वह अच्छा हो गया गाड़ी उसके पास हो करते क्यों नहीं हो एको रमेश भाई साब को कितना कुछ करते हैं वो अपनी पत्री को कितना खुश रखते हैं कितना कुछ लाके देते हैं और तुम हो कि पुरे दिट घर में पड़ी रहते हो तुम्हारा काम नहीं चलना तो तुम भी कोई और काम लूटो लेकिन मडू का य यह किवल चहता था कि वो रमेश को वापस उसके ही हिसाब पर लेया, उसने रात में जो उसकी पतनी ने उसे खरी-खोटी सुनाई, उसकी सारा बदला उसने रमेश से जाके लिया, रात में उसने रमेश क्या सारा बागीचा तोड़ भूर लिया, उसके सारे पौधियों आया था हमने इस सब बागीचे में ये पौधों को बढ़ाने में, इतना समय, इतना पैसा, अब हम क्या करेंगे, तब उन्हें याद आया कि उनके गाउं में एक संत है, उनके पास गए और जाकर के अपनी पूरी समस्या बताए, संत ने उन्हें एक मंत्र दिया, और कहा इ तुम्हारी दिन फिरेंगे, रमेश ने वैसा ही किया, और रोजाना उस मंत्र का जाग करता रहता, और अपने काम भी फिर से लग गया, इधर जाता, उधर जाता, किसी ना किसी से कुछ उधार पैसे मिल जाए, ताकि फिर से वो अपना बागीचा लगा सके, और एक दिन का अपने मंत्रों को पढ़ता रहता, राख दिनों से नीद नहीं आती, बहुत महनत करता, लेकिन उसने इश्वर से विश्वास नहीं गोया, वो रोजाना पुरी श्रद्धा विश्वास से उस मंत्र को जाग करता, और एक दिन चमतकार हुआ, देवी मा प्रपिट हुई, उ और कहा कि मेरा आशिरवाद, जब तक ये पौधा तेरे पास रहेगा, जब तक तो इसका ख्याल रखता रहेगा, इसी श्रद्धा वर विश्वास से अपने मंत्रों को पढ़ते हुए, तुझे कभी भी तन की कभी नहीं हुए, उतने रमेश ने उन वीजों को धरती निका लेकिन इसका मर्म समझे, मीनिंग समझे, मीनिंग बहुत अच्छा है, अब 2000 का नोट आया, सुरीखा ने देखा, उपने पती को बताया, कि ये तो चमतकारी पेड है, इससे रोजाना पैसे आएंगे, अब हमें कुछ भी करने के आवश्यक्ता नहीं, अब तुम घर पे बै लगाने के लिए आवश्यक्ता है, हम इससे लेंगे, काम भी करेंगे, और जो पैसा बचेगा, हम उससे दान पुर्णी करेंगे, पत्मी सुरीखा अपने पती का साथ देने लगी, और उन्होंने ऐसा ही किया, वो अपने वेपान में उस पैसे को लगाते और बाकी बचे वो धर्म कर्म में लगाते थे, देरे देरे रमेश का सारा करजा उतर गया, इस बार उसके पास एक नहीं तीन दजीचे हुगे है, वो लोगों को खाना खिलाता, उनको कपड़े देता, उनको कंबल बाठता, जो करीब उसके पास आता, उसकी साहिता करता, अब लोग उसे दर्मात्मा कहने लगे अब मडूका से ही देखा नहीं गया पहले तो केवल पैसा था अब तो इसके पास नाम सम्मान भी हो गया वो चुप-चाप उसकी धर में गया और रात में उसने उस पौधी को देखा पौधी में से 2000 की नोट लटक रहे थी उसने उस पौधी को ही चु सो गया और उसने सोचा अब तो मैं अमीर हो गया अब मुझे कुछ भी करने की आवश्यक्ता नहीं है सुभे क्या देखता है कि उसके पूरे घर में साफ ही साफ ही तो उसकी पतनी दोनों विस्तर पे चड़ गए नंडे से साफ को भगाने की कोशिश करने लगे लेकिन साफ मुझा ही नहीं रहे पतनी ने उससे पूछा कि तुम रात पर कहां थी उसने पूरी कहानी बताई पतनी समझ गई मढ़ूका को कहा कि यह पौधा तुम पो लोटाया हो जैसे ही वो पौधा रमीश को लोटाया मढ़ूका ने वो सारे साफ चली गए अब आपके साथ कोई ऐसा खरे आपका दोस्त आप क्या करोगे उससे दोस्ती तोड़ लोगे ना लेकिन यही तो गलत है मडूका की परिशानी को समझा रमेश ने और उस रमेश में मडूका को कुछ पैसे दिये उसके अपने साथ काम को विवाया और उसकी भी तरक्की में योगदान में है और अपने अच्छे सुभाव से उसने मडूका को भी परिवर्थित किया उसके जीवन में भी अच्छा ही लाया कहने का अर्थ किवल इतना है कि धन कमाओ लेकिन धन की इच्छा जो है वो किवल अपने तक्सी मिपना रहा मनुष्य धर्म पर्मो धर्म मेरा तो एक ही माना है तुम पूजापाट करो, मत करो गुरुमा को कोई सरक नहीं पड़ता मैं तुम्हें शमा कर दोगे तुम्हें इश्वर को याद करो, मत करो उसके लिए में शमा कर दोगे लेकिन मनुष्य होके मनुष्य धर्म का पालन करते रहो ये मेरी इच्छा है हमेशा हर एक शिश्य से हर एक भाग से जब ही तुम्हें लगे, जितना तुम्हारे सामर्थि में वो दूसरे के सहायता करो, भागवान तुम्हारी सहायता को अवश्या लगे, देवी मन तुम्हें भी ऐसा मनी प्लांट देंगी चितना अच्छा करम करोगे, उतना धन तुम्हें प्राप्थ होगा तो धन बुरा नहीं है धन की इच्छा करना भी बुरा नहीं है लेकिन उसे सही जगे खर्च करना बहुत जरूरी है क्योंकि सही जगे खर्च किया हुआ जो धन है वो हमें अर्थ कहलाता है हमें सुक देता है, शांती देता है और गलत तरीके से कमाया हुआ गलत जगे खर्च किया हुआ थर अनर्थ होता है हमें हमीशा ही दुख देता है आज तुम्हें शायद ना पता चले किसी को देखते हो कि वो तो कितना अधर्मी है कितने पैसे कमा रहा है लेकिन तुम कुछ सालों बाद उसी को देख ले न वो व्यक्ति तुम्हें दुखी और परिशान जरूर मिलेगा और अगर दुखी परिशान नहीं मिल रहा तो यह समझ लो कि वो अच्छे कर्म कर रहा है जिसके बारे में तुम्हें पता नहीं वो अपनी पुन्ने कर्मों से अपने पाप कर्मों को काट रहा है इसलिए पुर्णे करम करते रहो, अच्छे करम करते रहो वही सबसे बढ़ी आई चरी अब आपको बताते हैं कि कौन सी है वो चीजे और कैसे आपने रखनी है अपने बर्स में ताकि धन की कम ही आपको कभी ना हो लेकिन फिर बताऊंगी अगर बुरे करम करोंगे तो धन कभी नहीं टिकेगा अच्छे करम ज़रूर करना भगवान आपको बहुत सारा पैसा देगी इस सुपाय को करने के लिए आपको शुक्रवार का दिन चुनिए अगर पूर्णिमा का दिन मिले तो ये अच्छा है अगर शुक्रवार पी पूर्णिमा हो तो ये तो अति उत्तम है और अगर आपको थोड़ा भी जोतिश का ज्यान रगते हैं या फिर पंचान देखना जानते हैं तो जिस समय शुक्रवार पड़े उस दिन पूर्णिमा पड़े और तुला या व्रशव लगन में ये कारी किया जाए तो ये सर्वश्रेश्ट महुड़त रिगए साथ ही अगर इस उपाई को आप किसी स्त्री के हाथों कराएं यानि कि वो स्त्री उस उपाई को करके आपको दें और आप अपने पर्स में रखें या कोई कवारी गन्या या छूटी बच्ची आपके अपनी बीटी भी हो सकते हैं उसके द्वारा कराएंगे तो ही ये बहुत शुक्षल प्रदान करेंगे इस उपाई को केवल एक बार करना है पर्स इसके लिए नया खरीदे लें तो अच्छा है अपनी नाम के अनुसार नाम अक्षर के अनुसार या राशी के अनुसार आप अपना लखी कलर का पर्स लें ताकि आपको कभी कोई देख करना है इस उपाय को करने के लिए आपको एक भोजबत्र चाहिए भोजबत्र यदि आपको पता नहीं है तो पेड की जो छाल होती है उससे जो कांगस बनाए जाता था प्राचीन काल में वो भोजबत्र के लाता है उसे पवित्र मानते हैं तो उसका ही प्रयोग करें कोई एक भोजबत्र अपने पास ले आए उसको छोटे से चापूर में चोटे से स्क्वेर में आपने काता है इतना ही साई जितना आपके पर्स में वो आ जाए एसे किसी पॉकेट में उसे रखे जहां बार बार आपको चुनाना पड़े हाथ न डालना पड़े और वहां पर पड़ा रहे आपको और कुछ उसमें नहीं डालना है उस भोज पत्र पे आपने जो मोर का पंक होता है, उसकी कलम बनाने है, उसके कलम से आपने एक स्याही बता रही हूँ, वो स्याही खुद बनाए, उस स्याही से आपने ये यंत्र, जो मैं आपको स्क्रीम पर देखा रही हूँ, ये बनाना है, पहले स्याही की बिधी समझा दे प्राप्त करना तो आपको जो केसर युगत चंधन होता है, चंधन प्राउडर गोको झाले और इत्र जो कैसना है, मोगरे का इत्र लेकर करना है और पानी नहीं डालना गो identically जो प्लाण वर इत्र पानी नहीं हुआ भ्लान उस लाल कपड़े के अंदर उतना ही उसको नाप ले उसके दो टुकड़े ताकि आपको इससे सिल के बंद भी करना है और उसमें आपने तीन चीजे डालनी है अपने नाम और आशी के अनुसार चलिए जानते हैं कौन सी है वो तीन चीजे फिर उसको सिल के आपने उस लाल कप लेना है, वो सफेद पर्स में वॉलेट में कुछ भी आप ले सकते हैं, बैग, पर्स, वॉलेट, जो भी आप करते हैं, उसके अंदर ये जो यंत्र में ने आपको बताया है, इसे लाल कपड़े में रखना है, लेकिन रखने से पहले आपको कोई भी एक फ्लावर का जो चीटा मानना है, उसके बाद साथ में एक चान्दी का गोल सिखा, बिल्कुल प्लेन, उसके कोई माता की फोटो नहीं होनी चाहिए, कुछ नहीं होना चीप प्लेन चान्दी का सिखा, और एक बड़ी इलाची, जो काली रंकी होती है, वो एक बड़ी इलाची, यंत्र के आपको इससे अवश्य ही लाग होगा, जीवन में बहुत उनती करेंगे, बाकि अगर कोई ग्रह पीडा आपको सता रही है, कोई ग्रह का दोश आपको लगा है, तो आपकी गुर्मा आपके पास है, आप हमारे शनी पीट मंदिर में कोन करिये, और हमसे एक अपॉइमेंट आपकी अगर आप हमारे शनी पीट मंदिर के बारे में मेरे पारे में या अमारी संस्था के बारे में नहीं चानते हैं, तो नीचे वीडियो में लिंक दे रही हूँ, उसको टंग से देख लीजेगा, आप हमारे बारे में सब खुछ जान जाएगें, चलिए आज के लिए आपको आशिर्वात देते हैं, आज किस वीडियो के हां समाप्त करते हैं, इश्वर आप सभी की इच्छाएं पूरी करें, धन सम्मन्निक कोई समस्य आपको कभी भी ना हो, और करजें आपके शीग रही अचाएं, आप सभी को आशिर्वात देते हुए, जै शानुद। हमारे द्वारा बनाई गही और वीडियोज को यहाँ पर क्लिक करके आप देख दिरें।